तक हम लोगों ने जितनी भी पढ़ाई की वो बेसिकली डी ब्लॉक के लिए की कि डी ब्लॉक का एलिमेंट ऐसा, डी ब्लॉक का एलिमेंट वैसा, उसकी ये फलाना प्रॉपर्टीज़, उसके ये कंपाउंड्स। अभी देखो बातचीत शुरू होने जा रही है एफ ब्लॉक की, ठीक है। तो एफ ब्लॉक के बारे में छोटी क्लासेस में आपने कितनी कितनी जानकारी इकट्ठा की है एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले तो ये जो एफ ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं, ये एफ ब्लॉक एलिमेंट्स का एक और नाम होता है। इनको आपने लोअर क्लासेस में एक और नाम से इनके बारे में पढ़ा होगा, इनके बारे में जाना होगा। एफ ब्लॉक एलिमेंट्स को हम लोग कहते हैं इनर ट्रांजिशन एलिमेंट। इनर क्यों कहते हैं, ट्रांजिशन क्यों कहते हैं, ये मैं डिस्क्राइब करके दूंगी, बट फिलहाल के लिए आप याद रखिए कि इसका एक और नाम होता है जिसे कहा जाता है इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स। अगर मैं इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स की बात करूं तो इनर ट्रांजिशन एलिमेंट्स को फर्दर क्लासीफाई किया जाता है दो कैटेगरीज में, ठीक है। मतलब एफ ब्लॉक एलिमेंट्स की दो कैटेगरीज होती हैं, नाम तो तुम लोगों ने इसका सुना ही है छोटे से क्लासेस से। एक कैटेगरी जिसे हम लोग कहते हैं लैंथेनाइड्स, ठीक है, लैंथेनाइड्स कहा जाता है इन लोगों को। और जो दूसरी कैटेगरी के एलिमेंट्स होते हैं इन्हें कहा जाता है एक्टिनॉइड्स। सो टोटल आपके पास एफ ब्लॉक में दो प्रकार के एलिमेंट्स पाए जाते हैं, the one which are known as lanthanides and another one which are known as what, actinides, ठीक है। अच्छा, अब लैंथेनाइड्स और एक्टिनाइड्स की एक खास बात है कि लैंथेनाइड्स वो एलिमेंट हैं जो पीरियोडिक टेबल में जो पीरियड नंबर सिक्स होगा ना, पीरियड नंबर सिक्स के रहवासी हैं, और एक्टिनाइड्स आपके पीरियोडिक टेबल के वो एलिमेंट्स हैं जो पीरियड नंबर सेवन के रहवासी हैं। मतलब लैंथेनाइड्स में जितने भी एलिमेंट्स आते हैं वो सारे के सारे आपके पीरियड नंबर सिक्स को बिलोंग करते हैं। एक्टिनाइड्स में जितने भी एलिमेंट्स आते हैं वो सारे के सारे पीरियड नंबर सेवन को बिलोंग करते हैं। अब द पॉइंट इज कि कौन से एलिमेंट्स यहाँ पर पाए जाते हैं और कितने वो एलिमेंट्स यहाँ पर होते हैं वो हमको पढ़ना है। तो देखो आपको ना ये एलिमेंट्स की जो लिस्ट है ये याद होनी चाहिए। तुम अगर थोड़ा सा यूट्यूब खोलोगे, गूगल करोगे तो तुम्हें ये एक्टिनाइड्स और लैंथेनाइड्स को याद करने की बहुत सारी ट्रिक्स मिल जाएंगी। जैसे कई लोग निमोनिक्स नहीं बनाते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल किसी को अगर ग्रुप वन के एलिमेंट्स याद रखने हैं तो वो कैसे बताता है, है लीना की रब से फरियाद। ग्रुप टू के याद रखने हैं तो बेटा मांगे कार स्कूटर बाप रोए, इस तरीके के बहुत सारे निमोनिक्स होते हैं। बट देखो मैं तो खुद कभी किसी निमोनिक्स के थ्रू पढ़ाई नहीं करती, मैं तो नॉर्मली पढ़ाई करती हूँ कि अच्छा हाँ ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे, ये ऐसे। तो फिलहाल मैं निमोनिक्स नहीं बता रही हूँ, और मेरा ऐसा पर्सनली मानना है कि एक स्टूडेंट को अपने निमोनिक्स खुद बनाने चाहिए क्योंकि अपनी खुद की चीज़ उसको ज़्यादा अच्छे से याद रहती है। खैर, तो पीरियड नंबर सिक्स के एलिमेंट्स के बारे में छोटा सा डिस्कशन कर लेते हैं।
देखो पीरियड नंबर सिक्स में एक एलिमेंट आता है लैंथेनम, ठीक है, पीरियड नंबर सिक्स में एक एलिमेंट आता है लैंथेनम, जिसका एटॉमिक नंबर होता है फिफ्टी सेवन, जिसका एटॉमिक नंबर क्या होता है फिफ्टी सेवन। इस लैंथेनम के बाद से, ठीक है, लैंथेनम को इंक्लूड मत करना प्लीज, ठीक है, लैंथेनम को इंक्लूड मत करना। लैंथेनम के बाद से जो एटॉमिक नंबर फिफ्टी एट है एंड सो ऑन, मैं लिखवाती हूँ एक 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 करके एक एक एलिमेंट के नाम, है ना, ठीक है, वो मैं लिखवा के देती हूँ। लेकिन लैंथेनम के बाद से, लैंथेनम के बाद से, ठीक है, आपको वो याद रखना है, लैंथेनम को इंक्लूड नहीं करना है, ठीक है ना, लैंथेनम को इंक्लूड नहीं करना है, ओके, ठीक है। लैंथेनम के बाद से, तो लैंथेनम के बाद से अगर हम शुरुआत करें तो कितना हो गया आपके पास atomic number, atomic number is fifty eight, atomic number is fifty eight. यहाँ पे अगर मैं फिफ्टी एट से शुरुआत करूँ तो फिफ्टी एट के बाद से कुछ एलिमेंट्स आना शुरू होते हैं, ठीक है, कुछ एलिमेंट्स आना शुरू होते हैं, जैसे कि मैं लिखवाती जाती हूँ, शॉर्ट फॉर्म में कहते हैं इसको सी ई, अगर आप इसका लॉन्ग कट में से पूछेंगे तो इसे कहा जाता है सीरियम, ठीक है। फिर उसके बाद फिफ्टी नाइन नंबर पे आता है, ठीक है, फिफ्टी नाइन नंबर पे आता है, इसका शॉर्टकट मतलब सिंबल होता है पी आर, नाम मैं लिखवा दूंगी, पहले सिंबल लिख लेते हैं, नाम लिखने में टाइम चला जाएगा। सिक्सटी नंबर पे एक आता है, उसका सिंबल होता है N D. Sixty one symbol पे आता है जिसका सिंबल होता है capital P and small M, ठीक है, ये हो गया आप लोगों का एक और एलिमेंट। और उसके बाद सिक्सटी टू नंबर पे आ जाता है एस एम, अच्छा मैंने ऊपर में एम नहीं लिखा क्या, ठीक है एम आ गया। सिक्सटी थ्री नंबर पे आ जाओ, ऐसे करते करते बहुत सारे एलिमेंट है, सिक्सटी थ्री, सिक्सटी फोर, राइट, उसके बाद सिक्सटी फाइव, लेट से सिक्सटी सिक्स और सिक्सटी सेवन पे मैंने मेरी गाड़ी रोकी। तो जो सिक्सटी थ्री नंबर का है, ठीक है, sixty three number is E U, इसका नाम मुझे बड़ा पसंद है क्योंकि बड़ा ही सिंपल नाम है इसका, यूरोपियम। यूरोप को तो सभी लोग जानते हैं बस, तो इसका नाम रख दिया हम लोगों ने यूरोपियम, ठीक है। सिक्सटी फोर नंबर पे एक आता है जी डी, इसका नाम भी अच्छा है, इसका नाम है गैडोलिनियम। क्या है? गैडोलिनियम। स्पेलिंग भी इजी, प्रोनाउंसिएशन भी इजी। उसके बाद सिक्सटी फाइव नंबर पे आता है टी बी, उसके बाद आ जाता है आप लोगों का डी वाई, उसके बाद आ जाता है एच ओ। बहुत ही विचित्र विचित्र से खैर इनके सिंबल्स भी हैं और विचित्र विचित्र से इनके नाम भी हैं। 68 आ गया, 69 आ गया, 70 आ गया और उसके बाद 70 आ गया। 68 नंबर के लिए आएगा ई आर, उसके बाद टी एम, उसके बाद वाई बी और उसके बाद L U. So after lanthanum, after lanthanum मेरे पास यहाँ से लैंथेनम के बाद से कुछ एलिमेंट्स को मैंने ऑब्जर्व किया जो कि सीरियम से शुरू हो रहे हैं और ख़त्म बताओ कहाँ हो रहे हैं, ख़त्म हो रहे हैं एल यू पर, ठीक है। और ये जो एल यू वर्ड होता है इसका मतलब होता है ल्यूटेटियम, ठीक है, मतलब starting from cerium onwards, right, and ending at what, lutetium, बराबर। एंडिंग कहाँ पे हो रही है इनकी, ल्यूटेटियम पर हो रही है। अच्छा, तो ऐसे जो हमारे पास एलिमेंट्स होते हैं, ठीक है, आप इनकी काउंटिंग करिए कितने होते हैं। तो अगर मैं काउंटिंग करना शुरू करूँ तो मैं काउंटिंग कहाँ से कर रही हूँ, 58 से आप लोग काउंटिंग कर रहे हैं, ठीक है। देखो कितने एलिमेंट्स हो जाएँगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, है ना, चौदह एलिमेंट्स हो गए। यानी कि आपके लैंथेनाइड्स एक ऐसी एलिमेंट्स की सीरीज है जहाँ पे आपके पास टोटल कितने एलिमेंट्स होते हैं, चौदह एलिमेंट्स होते हैं, जिनकी शुरुआत कहाँ से हो रही है, आपके सीरियम से होती है और जिनकी एंडिंग ल्यूटेनियम पर होती है। अब कई लोगों को ऐसा लगता है कि मैडम आपने क्योंकि स्टार्टिंग में एल ए यानी कि लैंथेनम लिखा है, ठीक है, क्योंकि आपने स्टार्टिंग में एल ए मतलब लैंथेनम लिखा है, तो उन्हें लगता है कि जो आपका एफ ब्लॉक एलिमेंट्स हैं, इन एफ ब्लॉक एलिमेंट्स की स्टार्टिंग भी कहाँ से हो रही होगी, हम लोगों के आपके लैंथेनम से हो रही होगी। बट एक्चुअली में उसकी स्टार्टिंग लैंथेनम से नहीं होती। जो लैंथेनम होता है वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन पर ही रहता है, यानी कि जहाँ पर ग्रुप, अ, पीरियड नंबर सिक्स में जो उसकी जगह है ना, बराबर, वो वहीं पे रहता है, ठीक है, वो वहीं पे रहता है। लेकिन उसके बाद से जो एलिमेंट्स आते हैं, ठीक है, उसके बाद से जो एलिमेंट्स आते हैं वो एलिमेंट्स एक्चुअली वहाँ नहीं रहते, वो नीचे आ जाते हैं पीरियोडिक टेबल में, बराबर, वो कहाँ आ जाते हैं, नीचे। लेकिन आप लोगों ने फिर मैडम उसका नाम लैंथेनाइड्स क्यों दिया? लैंथेनाइड्स इसका नाम देने के पीछे थोड़ी सी आपको एक जीके फैक्ट वाली जानकारी समझनी होगी, तब शायद कंफ्यूजन ना हो, है ना। चलो, अगर कंफ्यूजन के लिए अपन इस पे बातचीत कर लेते हैं। आपको ग्रुप नंबर वन पता है, वही अल्कली मेटल्स वाला। आपको ग्रुप नंबर टू पता है, अल्कलीन अर्थ मेटल्स वाला। और आपको ग्रुप नंबर थ्री भी पता होगा, जहाँ से first time D block elements की शुरुआत होती है। तो डी ब्लॉक एलिमेंट्स का जो पहला एलिमेंट होता है दैट इज स्कैंडियम, उसके बाद आता है इटीरियम, उसके बाद आता है लैंथेनम और उसके बाद आता है एसी यानी कि एक्टिनियम।
स्कैंडियम बेसिकली कौन से पीरियड से शुरू होता है? वो फोर्थ पीरियड से शुरू होता है, ठीक है। कहाँ से शुरू होता है? स्कैंडियम फोर्थ पीरियड से शुरू होता है। जो इटीरियम होता है वो कौन से पीरियड का एलिमेंट है? वो फिफ्थ पीरियड का एलिमेंट है। और ऑब्वियस है कि आप लोगों का जो लैंथेनम है वो कौन से पीरियड का एलिमेंट होगा? सिक्स पीरियड का एलिमेंट होगा। और जो एक्टिनियम है वो कौन से पीरियड का एलिमेंट होगा? एक मिनट, ये पीछे चलेगा हम लोग, सेवेंथ पीरियड का एलिमेंट होगा। अब स्कैंडियम के बाद जो उसका दूसरा एलिमेंट आता है टी आई, टिटानियम, वेनेडियम जो भी आते हैं, वो जस्ट इसके बाजू में नॉर्मली बैठते हैं। उनके इसमें आपको ऐसा कोई भी एबनॉर्मल बिहेवियर देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। वो लोग नॉर्मली अपना वहाँ पे प्लेस रहते हैं। लेकिन इटीरियम के बाद जो एलिमेंट्स आते हैं मैडम, उनके बारे में आपका क्या कहना है? वो भी नॉर्मली एक के बाजू में एक के बाजू के एक के बाजू एक के बाजू ऐसे प्लेस होते हैं। बट दिक्कत ये है, बट दिक्कत ये है कि लैंथेनम के बाद जो एलिमेंट आता है, कौन सा आता है लैंथेनम के बाद एलिमेंट? देखो मैंने ऊपर लिखवा के दिया है, 58 से शुरू होता है और जिसको आप लोग नाम देते हो बोलो क्या, सीरियम, है ना। तो जो लैंथेनम के बाद एलिमेंट आता है सीरियम, बराबर ये देने लगता है एबनॉर्मल बिहेवियर, है ना। ये लैंथेनम से शुरू होने वाले जो एलिमेंट्स हैं ये कैसे देने लगते हैं? एबनॉर्मल बिहेवियर देने लगते हैं। तो बेसिकली लैंथेनम को अब हम लोग उठाते हैं, वो लैंथेनम की जो प्रॉपर्टीज है स्कैंडियम और इटीरियम से मैच होनी चाहिए थी ना, बराबर। और लैंथेनम के बाद अगर सीरियम आता है तो सीरियम की प्रॉपर्टीज ऊपर रहने वाली टीआई के साथ मैच होनी चाहिए थी। बट हम ये ऑब्जर्व करते हैं कि लैंथेनम अपने ग्रुप के ऊपर में जो एलिमेंट्स हैं उनके साथ प्रॉपर्टीज, सिमिलर प्रॉपर्टीज शो नहीं करता। सीरियम भी अपने ग्रुप के मेंबर्स के साथ सिमिलर प्रॉपर्टी शो नहीं करता है, ठीक है, वो सिमिलर प्रॉपर्टी शो नहीं कर रहा था। तो हमने क्या किया, हमने क्या किया, हमने उस पर्टिकुलर लैंथेनम और उसके बाद के जो एलिमेंट्स हैं जो क्या कर रहे हैं, अपने ग्रुप मेंबर्स के जैसे प्रॉपर्टी शो नहीं कर रहे हैं, उनको उठा दिया, चलो चलो उठो करके, बराबर, उठो उठो, वहाँ पे तुम लोग बैठ नहीं सकते, क्योंकि पीरियोडिक टेबल का जो पूरा का पूरा बेसिस है, आपने दसवीं में भी पढ़ा होगा, वो एक ही है, बोलो क्या, कि आपके ग्रुप्स में वो एलिमेंट आने चाहिए, एक ग्रुप में आप उन्हीं एलिमेंट्स को रखोगे, है ना, आप ग्रुप में उन्हीं एलिमेंट्स को रखोगे जो सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टी शो कर रहे हैं। जो कौन सी प्रॉपर्टी शो कर रहे हैं, सिमिलर केमिकल प्रॉपर्टी। अगर किसी की प्रॉपर्टी अपने ऊपर वाले एलिमेंट्स के साथ मैच नहीं करती तो वो उस पर्टिकुलर ग्रुप में रहने लायक नहीं है, ठीक है, वो उस पर्टिकुलर ग्रुप में रहने लायक नहीं है। तो इसीलिए उन सारे एलिमेंट्स को वहाँ से उठाया गया कि चलो उठो, ठीक है, और वहाँ से उठाकर उनको पटक दिया गया पीरियोडिक टेबल के बॉटम में, जिनको आप लोगों ने छोटी कक्षा में पढ़ा होगा।
क्या लैंथेनाइट सीरीज और एक का नाम रखा होगा एक्टिनाइट सीरीज। अब क्योंकि एबनॉर्मल बिहेवियर लैंथेनम से शुरू होता है, ठीक है, क्योंकि ये एबनॉर्मल बिहेवियर आपका कहाँ से शुरू होता है, लैंथेनम से शुरू होता है, तो इसीलिए उसके सीरीज के लोगों को हम लोगों ने क्या नाम दे दिया, लैंथेनाइट्स, क्योंकि लैंथेनाइट्स लैंथेनम से शुरू हो रहा है ना। और वैसे ही जो दूसरी सीरीज है, उस दूसरी मतलब पीरियड नंबर सेवन में जो एलिमेंट है एक्टिनियम, उस पीरियड नंबर सेवन में जो एलिमेंट है एक्टिनियम, वो भी एबनॉर्मल बिहेवियर दे रहा था, और उसकी एबनॉर्मल बिहेवियर देने की शुरुआत भी कहाँ से हो गई थी, एक्टिनियम से ही हो गई थी। सो देयरफॉर उस पर्टिकुलर एलिमेंट के आगे के जो लोग थे वो भी एबनॉर्मल बिहेवियर दे रहे थे, तो उनको वहाँ रख के कोई मतलब नहीं है, तो उनको भी वहाँ से हटा दिया गया। और उनको हटा के कहाँ बोला गया, चलो जाओ आप लोग करके कहाँ रहो, पीरियोडिक टेबल के नीचे जाके अपनी एक नई दुनिया बसा लो। तो क्योंकि उनकी शुरुआत एक्टिनियम से हुई थी, इसीलिए उस पूरी सीरीज को नाम क्या दे दिया गया, एक्टिनॉइड्स नामक एक नाम दे दिया गया। ठीक है, क्या नाम दे दिया गया, उनको नाम दे दिया गया एक्टिनॉइड्स। उनको क्या नाम दे दिया गया, एक्टिनॉइड्स। क्योंकि ये जो एलिमेंट्स है लैंथेनम के जितने भी एलिमेंट्स हैं, लैंथेनाइट सीरीज के जितने भी एलिमेंट्स हैं, एक्टिनाइट सीरीज के जितने भी एलिमेंट्स हैं, ये एलिमेंट्स अपने अबोव मतलब उनके ऊपर के ग्रुप मेंबर्स के जैसा सिमिलर प्रॉपर्टी ये लोग शो नहीं कर रहे थे, इसीलिए उनको वहाँ से क्या कर दिया गया, हटाया गया कि तुम लोग यहाँ नहीं रह सकते क्योंकि तुम अपने ग्रुप मेंबर्स के साथ सिमिलर प्रॉपर्टी शो नहीं कर रहे हो। ऐसे बहुत सारे रिस्पेक्ट्स हैं जिनके रिस्पेक्ट में ये लोग सिमिलर प्रॉपर्टी शो नहीं कर रहे। हम पढ़ेंगे उनको कि किस किस रिस्पेक्ट में इनकी प्रॉपर्टी शोज नहीं हो रही है, क्या क्या डिफरेंसेस आपको देखने को मिल रहे हैं, है ना। तो वो हम लोग अभी इसकी स्टडी करेंगे। बट ये था रीज़न कि पीरियोडिक टेबल में जो आप लोगों के पास ग्रुप्स होते हैं या फिर जो पीरियड्स होते हैं, वहाँ पर ये एलिमेंट्स नहीं, ब्लॉक्स में ये एलिमेंट्स नहीं रहते, ये नीचे में अपनी एक अलग सी सेपरेट स्पेस बनाते हैं, जिसमें से पहली वाली लाइन को नाम दिया जाता है लैंथेनाइट सीरीज और जो दूसरी वाली लाइन होती है उसको नाम दिया जाता है एक्टिनाइट सीरीज। अब इनको क्यों नाम दिया गया लैंथेनाइट, इनको क्यों नाम दिया गया एक्टिनाइट, इज इट क्लियर? बस खत्म हो गई हमारी कहानी। तो लैंथेनाइट और एक्टिनाइट दोनों में डिफरेंस क्या है ये समझ में आ रहा है। लैंथेनाइट भी एबनॉर्मल बिहेवियर शो कर रहे हैं, एक्टिनाइट्स भी शो कर रहे हैं, बस फर्क इतना है कि लैंथेनाइट जो है वो group number sorry period number छः में आने वाले थे, ठीक है, पीरियड नंबर छः में वो लोग एबनॉर्मेलिटी शो कर रहे हैं, और जो एक्टिनाइट्स हैं वो पीरियड नंबर सात में ये एबनॉर्मेलिटी क्या कर रहे हैं, शो कर रहे हैं। ठीक है, ये लोग क्या कर रहे हैं, पीरियड नंबर सात में ये एबनॉर्मेलिटी शो कर रहे हैं। वैसे ही आप लोगों के पास जो एक्टिनाइट सीरीज होती है, इस एक्टिनाइट सीरीज की शुरुआत कहाँ से होती है ये आपको याद रखना पड़ेगा। ऑब्वियस है कि एक्टिनियम से होगी, एक्टिनियम के बाद फिर आएगा टी एच, थोरियम आएगा, है ना, पी ए आएगा, फिर यूरेनियम आएगा, फिर नेपट्यूनियम आएगा एन पी, फिर प्लूटोनियम आता है पी यू, फिर अमेरिशियम आता है सी एम, फिर सॉरी ए एम, फिर सी एम, फिर बी के, फिर कैलिफोर्नियम सी एफ, फिर ई एस, उसके बाद एफ एम और उसके बाद एम डी, उसके बाद एन ओ और आखिरी में आता है एल आर। तो एक्चुअली इसमें आपको चीज़ें क्या याद होनी चाहिए, इसमें चीज़ें आपको ये याद होनी चाहिए कि कौन सी वाली सीरीज़ के एलिमेंट की शुरुआत कौन से एटॉमिक नंबर से हो रही है। जैसे यहाँ पे हमने बातचीत कर ली कि 57 से शुरू हो रहा है लैंथेनम और ख़त्म कहाँ पे हो रहा है आपको ये पता होना चाहिए, ठीक है, ख़त्म कहाँ पे हो रहा है आपको ये पता होना चाहिए। सिमिलरली एक्टिनाइड्स में आपको ये पता होना चाहिए कि उनकी शुरुआत कहाँ से हो रही है, बराबर, आपको उनका एटॉमिक नंबर पता होना चाहिए कि अच्छा कि इस एटॉमिक नंबर से इनकी शुरुआत हो रही है, जैसे कि यहाँ पे इसकी शुरुआत होती है 89 से और ये ख़त्म कहाँ पे हो रहा है ये आपको पता होना चाहिए, जैसे ख़त्म हो रहा है 103 पर। कोई इसको 103 पे ख़त्म हो रहा है, इसको याद रखना कोई कठिन काम नहीं है। आप बेसिकली 89 में आप 14 ऐड कर दो, तो जब आप 89 में 14 ऐड करोगे तो ये कितना हो जाना है, देखो ये 103 ही होना है। 14 ही क्यों ऐड किया, क्योंकि मैडम ये एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स हैं और एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स की जो मैक्सिमम कैपेसिटी होती है इलेक्ट्रॉन्स को सस्टेन करने की वो कितनी होती है, 14। इसीलिए हमने कितना ऐड किया, 14। तो अगर आपको स्टार्टिंग का एटॉमिक नंबर पता है तो आपको ये वाली चीज़ कैसा है, आखिरी का कौन सा होगा ये पता करने में ज़्यादा तकलीफ नहीं आएगी, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ पर एक बात ध्यान रखना है कि जो आपके एक्टिनॉइड्स होते हैं ना, ये एक्टिनॉइड्स में जितने भी एलिमेंट्स हैं, actinium, thorium, protactinium, uranium, neptunium, plutonium, americium, curium, berkelium, californium, einsteinium, ठीक है, और उसके बाद फर्मियम, मेंडेलीवियम, नोबेलियम और लॉरेंशियम। थोड़ा अजीब नहीं लग रहा सुनने में? देखो ध्यान से सुनना, पहला वाला तो चलो ठीक है, थोरियम तो नॉर्मल है, प्रोटेक्टीनियम भी नॉर्मल है, यूरेनियम भी नॉर्मल है, नेपट्यूनियम हमारे सोलर सिस्टम में एक नेपट्यून करके एक होता है ना, I think right, neptunium, P U plutonium, ये प्लूटो एक बहुत सालों पहले, इसको पहले क्या कहते हैं उसको, मैं तो भूल भी गई हूँ, सोलर सिस्टम के जो गोल गोल होते हैं उनको क्या कहते हैं, प्लैनेट्स, हाँ प्लैनेट्स, प्लैनेट्स में प्लूटोनियम को इंक्लूड किया था बट बाद में फिर हटा दिया। अमेरिशियम, अमेरिका को तो सभी लोग पहचानते हैं। सी एम यानी कि क्यूरियम, ये हस्बैंड वाइफ का पेयर था, sir Curie and madam Curie, तो उनके नाम के उसमें रखा गया है। बी के मतलब बर्केलियम, अच्छा सी एफ मतलब कैलिफोर्नियम, कैलिफोर्निया सबको पता है। ई एस मतलब आइंस्टाइनियम, है ना। एफ एम मतलब फर्मियम, फर्मी भी एक था, ठीक है। एम डी मतलब मेंडेलीवियम, मेंडेल, मेंडेलीव को तो सभी लोग जानते हैं। एल ओ मतलब, अच्छा एन ओ था, सॉरी मैंने एल ओ लिख दिया क्या, एन ओ नोबेलियम, है ना। तो ये सारे नाम आपको ऐसे नहीं लगते कि हमने अपनी जो डे टू डे लाइफ में यूज़ किए हैं, जो हमारी डे टू डे लाइफ में हमने इनके साथ डील की है, कभी सुना है किसी साइंटिस्ट का नाम, किसी देश का नाम, किसी प्लानट का नाम, उनके नाम पे इनको रख दिया गया एग्जैक्ट। तो ये जो एलिमेंट्स के नाम हैं ये आसान रहते हैं याद करने के लिए, ठीक है, एज़ कंपेयर टू आपके क्या नाम है लैंथेनाइड्स। तो मेरे हिसाब से एक स्टूडेंट को एक्टिनाइड्स तो अच्छे से खुद के मुंह ज़बानी रटी हुई होनी चाहिए। अच्छा खैर, ये जो एलिमेंट्स होते हैं ना पीरियड नंबर सेवन में रहने वाले एलिमेंट्स, ये ज़्यादातर आपको रेडियो एक्टिव मिलेंगे। अब तुम इतने बड़े हो गए हो कि मुझे नहीं लगता कि मुझे रेडियो एक्टिव वर्ड का मीनिंग तुम्हें समझाने की नीड है, बट इसमें पाए जाने वाले एलिमेंट्स क्या होते हैं, रेडियो एक्टिव होते हैं। और उसके अलावा तुमने केमिकल काइनेटिक्स पढ़ी है, तो केमिकल काइनेटिक्स में हम एक वर्ड पढ़ते हैं जिसका नाम होता है हाफ लाइफ, है ना। मतलब कोई भी चीज़ कितने समय में आधा डिग्रेड हो जाएगी। तो पीरियड नंबर सेवन में जो ये एलिमेंट्स थे जिनका हमने नाम रखा है एक्टिनाइड्स, इनके जो शुरुआती एलिमेंट्स हैं बराबर एक्टिनियम, थोरियम, यूरेनियम, इनकी हाफ लाइफ बहुत ज़्यादा होती है। मतलब हो सकता है कि करोड़ों करोड़ों सालों तक इनकी हाफ लाइफ ना अचीव हो, हजारों सालों तक इनकी हाफ लाइफ ना अचीव हो, बट उसके बाद के जो एलिमेंट्स आते हैं other radio active elements, lawrencium वगैरह, है ना, ये बेसिकली बहुत ज़्यादा अनस्टेबल होते हैं। इनकी जो हाफ लाइफ होती है वो बहुत ही कम होती है, मतलब कुछ मिनटों में, कुछ सेकंड्स में ये बेसिकली आधा डिकम्पोज हो जाते हैं। तो अगर आपको इनकी स्टडी भी करनी है कि अच्छा मैं इस पर्टिकुलर एलिमेंट की प्रॉपर्टीज़ को पढ़ना चाहता हूँ, तो होता ही है कि जो चीज़ बहुत तुरंत डिके हो जा रही है आप उसको स्टडी कैसे करोगे, आपके पास स्टडी करने का वक्त बहुत ही कम होता है। तो बस ये एक पॉइंट था जो तुमको पता होना चाहिए और कुछ भी नहीं, है ना। अच्छा, इसके अलावा हम लोगों ने लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन जैसा एक वर्ड ऑलरेडी पढ़कर रखा है। जब हम लोग छोटी कक्षा में थे, क्लास इलेवेंथ में थे, वहाँ पे पीरियोडिक प्रॉपर्टीज़ वाला चैप्टर था, वहाँ पर आप लोगों को किस तरीके से वेरिएशन देखने को मिलता है एटॉमिक साइजेस में, वो मैंने पढ़ाया था, और उसी वक्त मैंने लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन भी पढ़ा दिया था। खैर वो लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन हम फिर से पढ़ लेंगे क्योंकि बोर्ड एग्जाम्स वालों का लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन बेसिकली एक बहुत ही फेमस टॉपिक होता है, ठीक है, बहुत ही फेमस टॉपिक होता है। ये लोगों को इससे सवाल पूछना बहुत पसंद है, आ, मतलब छोटा सा short note, write a short note about lanthanide contraction, तो वो लैंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन को भी हम लोग देख लेंगे। खैर चलो आगे बढ़ते हैं फिलहाल।
अब क्या है कि मैडम एफ ब्लॉक एलिमेंट्स के बारे में हम जान तो गए, ठीक है, बट इसका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है। देखो, जब आप लोग एटॉमिक नंबर ट्वेंटी तक रहते हो, आपकी लाइफ बहुत ही सुखी रहती है, नॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। जैसे ही आप ट्वेंटी क्रॉस करके डी ब्लॉक एलिमेंट्स की पढ़ाई शुरू करते हो, तो जो थ्री डी सीरीज होती है, उस थ्री डी सीरीज में पहला एलिमेंट होता है क्रोमियम और एक एलिमेंट होता है कॉपर। ये दोनों एबनॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन शो करते हैं, है ना, ठीक है। और उसके बाद जो अदर एलिमेंट्स होते हैं नीचे की सीरीज में, फोर डी सीरीज में, वो भी आप लोगों के बहुत सारे उनमें से एबनॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन शो करते हैं। अब जो ये लैंथेनाइड्स हैं और ये जो एक्टिनाइड्स है, भाई इनमें तो अगर मान लेते हैं टोटल पंद्रह एलिमेंट्स हैं, तो पंद्रह में से दो या तीन आपको नॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन शो करते हुए दिखेंगे और बाकी तो बहुत सारे एबनॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन शो करते हुए आपको दिखेंगे। तो हम उनके एबनॉर्मल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्यों होता है, कैसा होता है, उस पर भी डिस्कशन करेंगे। बट फिलहाल के लिए इतना याद रखें कि इनका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है। जैसे हम लोग बात करते हैं ना, अगर कोई तुमसे पूछेगा डी ब्लॉक के एलिमेंट्स का जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, तो तुम क्या बोलोगे, inert gas N S two N minus one D raise to the power zero से लेकर टेन, यही बात करोगे ना। तो वैसे ही अगर हम लोग ये बात करें कि इनका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या है, तो जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन में अगर तुम घुसोगे तो आपके जो ये एफ ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं, ऑब्वियस है कि आप जब इनका कॉन्फ़िगरेशन लिखोगे तो स्टार्टिंग में आप इनर्ट गैस को तो लिखोगे ही लिखोगे कि कौन सी इनर्ट गैस के बाद से हम इसको शुरू कर रहे हैं, है ना, जो कि आपने पी ब्लॉक में भी मैंने आपको लिखना सिखाया था और डी ब्लॉक में भी आपको लिखना सिखाया है, ऐसा नहीं कि पहली बार कुछ है। उसके बाद फिर हम लोग क्या लिखते हैं, हम लोग ब्रैकेट्स में लिखते हैं कि एस वाले यहाँ पे कौन से हैं, डी वाले यहाँ पे कौन से हैं और यहाँ पे एफ वाले कौन से हैं, इनके बारे में लिखते हैं। तो देखो, अगर आप पीरियड नंबर सिक्स की बात कर रहे हो तो लेट से, क्योंकि पीरियड नंबर सिक्स से अगर आप बात कर रहे हो तो आप लिखते हो एन एस टू। और पीरियड नंबर सिक्स में अगर मैं तुमको डी लिखने को कहूँ तो अगर आप पीरियड नंबर सिक्स में हो तो पीरियड नंबर सिक्स में क्या होता है, पीरियड नंबर सिक्स में आपके पास सिक्स एस होता है, बट आपके पास सिक्स डी नहीं होता, आपके पास फाइव डी होता है, मतलब डी एक कम हो जाता है। तो अगर डी के बारे में मुझे लिखना हो तो एन माइनस वन डी आएगा।
ठीक है। और वैसे ही अगर आप पीरियड नंबर सिक्स में हो तो उसके पास सिक्स एफ नहीं होता, उसके पास क्या हो जाता है, उसके पास फोर एफ हो जाता है, मतलब दो कम हो जाता है। सोचो एन से दो कम, तो ये हो जाता है एन माइनस टू एफ, ये हो जाता है एन माइनस टू एफ। तो बेसिकली अगर आप किसी भी एफ ब्लॉक एलिमेंट का जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हो तो इनर्ट गैस का लिखोगे, फिर उसमें जिस पीरियड में हो उसका एस लिखोगे, उस पीरियड नंबर से एक कम वाला डी लिखोगे और उस पीरियड नंबर से दो कम वाला क्या लिखोगे, एफ लिखोगे। सबसे शॉकिंग बात यह है कि एफ ब्लॉक एलिमेंट्स में जो डी वाला होता है ना, डी, डी वाले में इलेक्ट्रॉन्स जाते ही नहीं है। सोचो डी वाले में इलेक्ट्रॉन जाते ही नहीं है, एस वाले में जाते हैं, एस वाले में एन एस टू अपना फुलफिल कर लेता है, अपना फुल हो जाता है, बट डी वाले के पास इलेक्ट्रॉन जाते ही नहीं है, अगर या तो जीरो होते हैं या तो वन होते हैं। ऐसा कायदे से डी की कैपेसिटी कहाँ तक होती है, कायदे से डी की कैपेसिटी होती है दस तक, बट यहाँ पे से उसको एक इलेक्ट्रॉन मिलता है और बात खत्म कि हाँ ठीक है एक इलेक्ट्रॉन हो गया, बात खत्म हो गई। और जो एफ वाला होता है, इस एफ वाले के पास जैसे कि मैंने बताया इसकी कैपेसिटी चौदह तक है, तो किस एलिमेंट का एटॉमिक नंबर क्या है उसके बेसिस पर यहाँ पर इसके पास क्या होने लगते हैं, इलेक्ट्रॉन्स वन टू फोर्टीन रेंज करते हैं, ठीक है, उसमें वन टू फोर्टीन क्या करते हैं, रेंज करते हैं। अब अगर मैं इसमें तुमसे स्पेसिफिकली बात करूं कि मैडम बताइए एफ ब्लॉक के एलिमेंट्स का जनरल या सॉरी लैंथेनाइड्स वाले जो एलिमेंट्स हैं आप उनका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या बताएंगी, तो कॉमन सेंस का इस्तेमाल करिए। लैंथेनाइड आप लोगों के शुरू कहाँ से हो रहा है, सिक्स पीरियड से शुरू हो रहा है, बराबर। लैंथेनाइड जो आपका शुरू कहाँ से हो रहा है, सिक्स पीरियड से शुरू हो रहा है। तो एक्चुअल में मुझे एक बात बताओ कि फिफ्थ पीरियड का, मुझे फिफ्थ पीरियड का इनर्ट गैस लगेगी, है ना, मुझे फिफ्थ पीरियड की क्या लगेगी, इनर्ट गैस लगेगी। अगर सिक्स पीरियड से मेरा लैंथेनाइड शुरू हो रहा है तो मुझे इनर्ट गैस कहाँ की लगेगी, मुझे इनर्ट गैस लगेगी फिफ्थ पीरियड की, मुझे इनर्ट गैस लगेगी फिफ्थ पीरियड की। तो देखो इनर्ट गैस कौन कौन सी होती हैं, हीलियम, उसके बाद होता है नियॉन, उसके बाद होता है एर्गन, उसके बाद होता है क्रिप्टन, उसके बाद होता है जेड, जेनॉन, उसके बाद होता है रेडॉन। हीलियम आपके फर्स्ट पीरियड का, नियॉन सेकंड पीरियड का, एर्गन थर्ड पीरियड का, क्रिप्टन फोर्थ पीरियड का, जेनॉन फिफ्थ पीरियड का, राइट। तो इसका मतलब मैं जिस इनर्ट गैस को यूज करूंगी वो इनर्ट गैस होगी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते वक्त लैंथेनाइड्स के, वो होगी जेनॉन। जेनॉन के बाद मुझे किसका कॉन्फ़िगरेशन लिखना है, मुझे एस वाले का कॉन्फ़िगरेशन लिखना है। अभी अभी मैंने क्या बताया, आप जिस पीरियड के हो उस पीरियड का एस लिख दो। तो क्योंकि हम लोग सिक्स पीरियड में हैं तो हम लिखेंगे इसका general electronic configuration six S two.
अब मेरे को बात करनी है डी की, तो डी में मैंने क्या बताया, या तो जीरो इलेक्ट्रॉन होंगे या तो वन इलेक्ट्रॉन होंगे, एक कम होगा, तो फाइव डी और उसकी पावर में जीरो से वन। अगर मैं एफ वालों के बारे में बात कर रही हूँ तो एफ में क्या होंगे, आपके दो कम हो जाएगा, आप जिस भी पीरियड में हो उससे दो कम, तो दो मतलब कितना हो जाएगा फोर एफ, और उसकी पावर में कितना आ जाएगा वन से लेकर फोर्टीन, उसकी पावर में कितना आ जाएगा वन से लेकर fourteen. So this is the general electronic configuration of lanthanides. इसमें रट्टा मारने की कोई चीज़ नहीं है कि अरे रट रहे हैं इसको, ये एकदम लॉजिकल है, ठीक है कि एक कम वाला डी, दो कम वाला एफ, बस इतना याद होना चाहिए कि लैंथेनाइट सिक्स पीरियड से होता है और एक्टिनाइड्स जो होते हैं वो कौन से पीरियड से होते हैं, वो सेवन पीरियड से होते हैं। तो अगर कोई मुझे एक्टिनाइड्स के जितने भी एलिमेंट्स हैं अगर उनका जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखने को बोले, तो क्योंकि एक्टिनाइड सातवें पीरियड से शुरू होते हैं तो मुझे इनर्ट गैस छठवें पीरियड की लगेगी, तो छठवें पीरियड की इनर्ट गैस कौन सी होती है, radon, so I will write R N. क्योंकि मेरे एक्टिनाइड सेवन पीरियड से शुरू हो रहे हैं so I will write seven S two, उससे एक कम वाले को हम डी में लिखेंगे, यानी कि six minus one, sorry seven minus one equal to six D, power में वन, अ, जीरो से लेकर वन, और एफ को अगर लिखने की बारी आई तो दो कम लिखेंगे, फाइव एफ वन से लेकर फोर्टीन, राइट। तो पेपर में कई बार एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चंस में या वन मार्क्स के क्वेश्चन में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है कि general electronic configuration F block का क्या है, जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लैंथेनाइड्स का क्या है, जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपके, अ, क्या नाम है इसका, एक्टिनाइड्स का क्या है, तो ये आपको पता होना चाहिए। अभी आज की क्लास में तो मैंने जस्ट एक इंट्रोडक्शन दिया एफ ब्लॉक एलिमेंट्स के बारे में, और कुछ भी नहीं कि एफ ब्लॉक एलिमेंट्स क्या होते हैं, कैसे, अम, मतलब इनके क्यों एफ ब्लॉक कहा गया है, है ना, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन डी में ना जाते हुए इलेक्ट्रॉन कहाँ चले गए, डी से अंदर पाए जाने वाले एफ में, therefore we call them as F block elements, right. अच्छा, और इनको पीरियोडिक टेबल में जहाँ नॉर्मली इनको होना चाहिए उन्हें वहाँ नहीं रखा जाता है, इन्हें रखा जाता है अलग से। कहाँ पे इन्हें रखा जाता है अलग से, पीरियोडिक टेबल के बॉटम में नाम बना दिया जाता है lanthanide series and actinide series. अब कल हम लोग स्पेसिफिकली लैंथेनाइड्स को पढ़ना शुरू करेंगे। आज तो हमने in general F block elements को पढ़ा, जैसे कि क्या बातचीत कर ली कि यहाँ पे एफ सबशेल होता है एन माइनस टू का, मैंने बताया। डी का अगर लिखना है तो एन माइनस वन लिखोगे, एस का अगर लिखना है तो एन एस लिखोगे, है ना। अच्छा, एक चीज़ मैं बताना भूल गई कि लैंथेनॉइड्स की पुराने ज़माने में इन्हें रेयर अर्थ एलिमेंट्स कहा जाता था, ठीक है। इन्हें क्या कहा जाता था, रेयर अर्थ एलिमेंट्स, बिकॉज उस ज़माने में इनको धरती के अंदर से एक्सट्रैक्ट करना वॉज क्वाइट डिफ़िकल्ट, ठीक है, बराबर। इनकी कैसी थी, क्वाइट डिफ़िकल्ट चीज़ थी, क्योंकि इनकी प्रॉपर्टीज़ जो रहती थी काफ़ी हद तक अदर एलिमेंट्स के, मतलब जो भी था ये इसलिए कहा जाता था। पर जैसे जैसे साइंस बढ़ी, टेक्नोलॉजी बढ़ी, अब हम लोगों को इनको किसी दूसरे एलिमेंट से इनको सेपरेट करना हमारे लिए क्योंकि काफ़ी आसान है, तो अब इनको करंटली केमिस्ट्री की दुनिया में रेयर अर्थ एलिमेंट्स नहीं कहते, ठीक है। फिर एफ ब्लॉक एलिमेंट्स के बारे में एक बेसिक जानकारी दी है कि ये इनके जो मेटल्स होते हैं सॉफ्ट होते हैं, इनके पास मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है, इनका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होता है, है ना, बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, बराबर। अच्छा, और उसके अलावा बात दिया हुआ है कि अगर इन मेटल्स को आप पानी में डालोगे तो पानी में डालने के बाद हाइड्रोजन गैस लिबरेट करेंगे। जैसे आप सोडियम को अगर पानी में डालोगे तो हाइड्रोजन गैस लिबरेट होती है, दसवीं में पढ़े होगे तुमने। और साथ ही साथ में क्या बनता है, अल्कली, है ना। जैसे अगर Na को मैंने वाटर में डाला तो क्या बनता है, NaOH, और कौन सी गैस रिलीज होती है, H2। तो वैसे ही यहाँ पे एफ ब्लॉक एलिमेंट्स के बारे में भी बताया गया है कि इनमें भी अल्कली बनेगा और साथ में कौन सी गैस रिलीज होगी, हाइड्रोजन गैस रिलीज होगी, है ना। अच्छा, उसके बाद इनका कंपैरिजन किया गया है कि अगर हम ट्रांजिशन मेटल, ट्रांजिशन मेटल मतलब डी ब्लॉक के एलिमेंट्स, अगर उनके साथ इनका कंपैरिजन करें तो लैंथेनाइड्स के पास लोअर हीट ऑफ एटमाइजेशन होता है, ठीक है, बराबर। अच्छा, क्यों? क्योंकि आपके जो डी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं उनके पास डी इलेक्ट्रॉन्स होते हैं जिनको तोड़ने के लिए ज़्यादा एनर्जी लगती है, ठीक है। बाकी फिर कुछ जीके फैक्ट्स आपको दिए बुक में जो आपको अपने नोट्स में इंक्लूड करने हैं, मैं अलग से लिखवा के नहीं दे रही हूँ, कि यूरोपियम वो एक्टिनाइड्स वाला और इटरबियम, इनकी लोएस्ट एंथैल्पीज है वेपराइजेशन की, और उसके बाद, ठीक है, और सबसे ज़्यादा इनके पास क्या है, एटॉमिक रेडियाई है, ठीक है, बराबर, ये इस तरीके से। अच्छा, और उसके अलावा क्या लिखा है, these two element resemble alkaline earth elements, मतलब ये अल्कलीन अर्थ एलिमेंट्स यानी कि ग्रुप टू वाले एलिमेंट्स के साथ जैसे बिहेवियर शो करते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप इन्हीं दोनों एलिमेंट्स यूरोपियम को और इटरबियम को अगर अमोनिया में डिसॉल्व करते हो तो ये ब्लू कलर का आपको एक सोल्यूशन देते हैं। अगर आपने एस ब्लॉक पढ़ा है तो एस ब्लॉक का ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी होती है ग्रुप टू एलिमेंट्स की, कि अमोनिया में जाने के बाद एक ब्लू कलर का इलेक्ट्रिकली कंडक्टिंग सोल्यूशन ही आपको दे देते हैं, ठीक है। और जैसा कि मैंने बताया कि यहाँ पे आपको रेडियस में, जैसे हमारी क्या एक्सपेक्टेशन होती है कि पीरियोडिक टेबल में आप ग्रुप वाइज जितना नीचे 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 जाओगे आपका क्या होना चाहिए, एटॉमिक साइज उतना बढ़ना चाहिए, बट बेसिकली ऐसा होता नहीं है, साइज घटने लगता है या फिर जितना बढ़ना चाहिए उतना ना बढ़कर ऑलमोस्ट कांस्टेंट रह जाता है। ऐसा क्यों, साइज क्यों नहीं बढ़ पाता? तो उसका रीज़न होता है लेंथेनाइड कॉन्ट्रैक्शन, जो कि हम लोग ऑलरेडी इलेवेंथ क्लास में पढ़ लिए हैं, बट एक बार फिर से उसको पढ़ लेंगे। तो ये मैंने इन जनरल एफ ब्लॉक के बारे में बताया। कल की क्लास में हम लोग लैंथेनाइड्स को पढ़ना शुरू करेंगे। सबसे पहली चीज़ जो हम कल लैंथेनाइड्स के बारे में पढ़ेंगे वो है उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। मैंने आज जो चीज़ लिखना सिखाई वो थी जनरल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब मैं को, क्योंकि इसमें टोटल चौदह से पंद्रह एलिमेंट्स हैं, तो चौदह से पंद्रह एलिमेंट्स में हर एक एलिमेंट का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना हमको सीखना है, और उसके बाद कौन सा electronic configuration abnormal behaviour show कर रहा है वो हमको पढ़ना सीखना है, ठीक है। उसके अलावा कल हम ऑक्सीडेशन स्टेट पर भी बातचीत करेंगे कि इनके इसमें कॉमन ऑक्सीडेशन स्टेट कौन सी होती है, ठीक है। और मतलब इनडायरेक्टली कल की क्लास में पूरा का पूरा लैंथेनाइड्स मुझे कवर कराना है, पूरा का पूरा लैंथेनाइड्स।